36 गर्ड के संसदी कार्यमंत्री रविन्द चौवे ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि सियम भूपेस वगेल इंडोनिया और सिंगापुर के दोरे पर हैं इस तोरन वे इंडोनिया के बाली में जाकर इंवेस्टर से मिलकर 36 गर्ड इंवेस्टमेंट लाने का प्रयास करेंगे क्योंकि माना जाता है कि इंडोनिया के ज़यतर इंवेंचर्स बाली में रहते हैं इसके बाद सियम भूपेस वगेल प्रयावन सम्मिल्दी प्रेस कॉन्फरेंस में अपने विचार साजा करेंगे आपको बता दें कि भूपेस वगेल का या दूसरा विदेशी दोरा है इसमें पहले वो अमेरिका के दोरे पर जा चुके हैं आदर्ने मुख्यमंतरी जी इंडोनेशिया और सिंगापूर के रिजेट में जा रहे हैं मुख्यमंतरी बनने के बाद मानी मुख्यमंतरी जी का ये दूसरा दौरा है पहला दौरा अमरिका हुआ था जिसमें लोकल हमारे चत्तित गड़ के लोग हैं आदर्ने मुख्यमंतरी जी जा रहे हैं सिंगापूर जिसको हम लोग ये मान के चलते हैं कि सबसे ज़्यादा सिंगापूर में ही कैपिटलिस्ट रहते हैं तो उनको आमंतरन देने और चत्तित गड़ की योजनाओं को बनाने बताने के लिए और बाली में जो एन्वार्मेंट के संदर में एक बड़ा कांफरेंस है उसमें मुख्यमंतरी जी 36 गड़ की वरतमान परिस्तितियों पे अपने ग्याख्यान देंगे शौर्ट विजिट है लेकिन मैं ऐसा समझता हूं कि बहुत सफर विजिट रहे